नमस्कार, न्यूज पीआर में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रीति। दरअसल मुंगेर के धरहरा थाना क्षेत्र में गुरुवार की रात बेखौफ अपराधियों ने एक बड़ी घटना को अंजाम दिया। दरअसल वहां के नवनिर्वाचित पंचायत के मुखिया की गला रेत करके हत्या कर दी गई है। इस मुखिया का नाम परमानंद टुडू है, जो अभी अभी हाल में ही मुखिया पद से जीत हासिल की थी उन्होंने। उनकी नक्सलियों ने गला रेत कर हत्या कर दी है, ऐसा बताया जा रहा है। आपको सबसे पहले उनके पुत्र और आसपास के ग्रामीणों के पूरे बयानों को दिखाते हैं।
क्या हुआ था रात में? कौन कितने लोग आए थे और
रात में मतलब छः लोग आए थे। आ, पापा से मतलब पापा को खोज रहे थे, बोला कि मुखिया जी कहाँ हैं। तब हम उठे, मतलब पढ़ाई कर रहे थे, तो पापा सोए हुए थे। तो वो लोग आए तो हम दरवाज़ा खोलें तो बोला कि पापा कहाँ हैं। हमने पूछा कि पापा नहीं है घर में। तो बोला मम्मी है। तो बोले हाँ मम्मी है घर में। तो बोला ए, मम्मी को उठाओ। तो मम्मी को उठाएं तो बोला ए, पापा कहाँ गया। तो बोले नहीं है पापा घर में। तो फिर मतलब एक अंदर घुसे तो पापा को देखे तो बोला पापा को जगाओ, यहाँ पापा। तो जाग पापा को उठाएं तो बोला पापा से बात किए, हम लोग को मतलब खस्सी नहीं खिलाइएगा। तो पापा बोला कि हाँ खिलाएंगे, काहे नहीं खिलाएंगे। तो पापा को मतलब बाहर लेके आया तो उसको मतलब जाते जाते रास्ते में उसको गला काट दिया पापा को।
क्या पहले पापा को तुम्हारे धमकी भी मिली थी?
वो हमको नहीं मालूम है।
क्या था,
कितने हथियार था वो?
हाँ उसके हाथ में हथियार था, गन था, बड़ा वाला गन था, बड़ा वाला,
किस टाइप का हथियार था ये? हुँ? यूनिफॉर्म में थे या सिविल में थे?
मतलब हम वर्दी में ही था, मतलब
किस टाइप की वर्दी थी?
मतलब हाँ वैसे ही टाइप का था।
पुलिस वाली वर्दी थी या?
फिर ऊपर से थी स्वेटर सब पहने हुए थे और वरना सोड़े हुए थे।
हम्म।
हाँ
क्या?
किधर से आए थे वो?
हम नहीं देखे किधर से आए, लेकिन इधरे से आए होंगे रोड तरफ से ही।
अच्छा, गाड़ी उड़ी से भी थे?
हम्म नहीं गाड़ी से नहीं आए हैं, वो सब पैदल ही आए। आठ सब आठ बजे के लमसम में हुआ था।
वो जो आया था आठ बजे के।
हाँ
अच्छा, क्या उनका बोलचाल कैसा था, भाषा कैसी थी?
वो सब आए तो पापा से पूरा आराम से हम लोग से बात किए, पूरा बोला कि हम उससे बात करेंगे, हम लोग पार्टी का थी मतलब हम लोग पार्टी का आदमी हैं, उससे कोई मांग चंग करेंगे, लेकिन वो सब नहीं किया वैसा, पापा को मार दिया।
हम्म हम्म।
की है क्या? पहले भी धमकी दिया था
जी तो ऐसा चीज़ नहीं है, हम देखते हैं सर।
क्या? धमकी मिली थी चुनाव में उनको?
नहीं, धमकी तो नहीं कर दिया है सर। नहीं, धमकी तो नहीं।
नहीं, जैसे कि आप बता रहे थे अभी कि चुनाव में नक्सलियों ने इस इलाके में पर्चा साटा था,
हाँ, बोला कि खड़ा नहीं रहो, छोड़ दो।
पर्चा साटा था यहाँ पर धमकी भरा।
पर्चा साटल नहीं देखे हैं, ठीक ना।
हम्म।
हाँ।
लेकिन बोला था कि आप नहीं होना है।
हम्म नहीं खड़ा हो, कथी खड़ा होता है।
संगठन ने ये घोषणा की थी कि यहाँ पर जो है चुनाव में नहीं प्रत्याशी को खड़ा होना मुखिया पद के लिए, घोषणा की थी।
हाँ हाँ।
सकते हैं कैसे क्या हुआ, कहाँ से हुआ, नहीं हुआ, ये हम नहीं बता सकते
कौन लोग थे?
हैं।
कौन लोग थे जो उनकी हत्या किए, कहाँ से आए थे? कुछ
ये भी हम नहीं बता सकते किधर से आया नहीं आया, हम तो देखबे नहीं किया, हम तो पीछे रहते हैं, इधर घर है हमरा।
रात के रात में क्या हुआ, कुछ जानकारी?
कुछ नहीं हुआ, आया सुनते हैं जैसा आप बाद में हल्ला सुने तो लोग बोला कि उसको बुला करके निकाला, लेकर के चला गया।
जी। और
क्या नक्सलियों ने पहले भी धमकी दी थी क्या?
हम तो सोलह वाला बात जानते हैं, इधर का तो नहीं जानते हैं।
सोलह में धमकी दी थी।
हाँ,
क्या नाम हुआ आपका?
श्याम सुंदर टुडू त्रेमा।
आपको बता दें कि ये जो हत्या है ये बदला लेने के संभावना से की गई है। बताया जा रहा है कि नक्सलियों ने परमानंद टुडू को मना किया था कि मुखिया के पद से चुनाव ना लड़े, लेकिन फिर भी परमानंद टुडू ने चुनाव लड़ा और वहां से जीत हासिल की। इसी से गुस्साए और बौखलाए नक्सलियों ने उसे घर से कुछ दूर बुला करके गला रेत करके हत्या कर दी है। पुलिस अभी फिलहाल इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।